तो स्वागत आप सभी के इस वीडियो में आई इस वीडियो में बात करते हैं UP DL8 का Science का एक Important पूरा Complete Unit और आज हम देखेंगे Unit No.4 दोस्तों ये Second Class होने वाली है इसके पहले वीडियो में हमने Unit 1 देखा था Living Thing और Non Living Thing जो आपके Science Subject का Chapter 1 था वो हमने देखा था इसमें हम देखेंगे Unit 4 From A to Z From Beginning to End जो भी आपका इस Unit से इस Subject से आपके Exams में सवाल पूछे जाएंगे वो हर एक Quotations को देखेंगे ना कैवल Quotations देखेंगे साथी साथ इसकी Complete Theory देखेंगे Notes आपको मिलेगा Each and Every Point या इसी लिए हमने इसको One Short रखा है मतलब एक बार में सब कुछ All in One एक वीडियो में सब कुछ तो सुरू करते हैं दोस्तों आपके Class का Fourth Unit Second Class में स्वागत है आपका भौतिक मापन Fourth Unit जो है आपका भौतिक मापन Unit का नाम है इसमें क्या गया दोस्तों विविन भौतिक मापन ठीक है Measurement Simply बोले तो measurement आपको इसमें पढ़ना है मापन क्या हो सकता Needs क्या है Measurement की Needs क्या है और क्या-क्या Methods है विधिया जो है उनको जानना है MKS, SI और मापन एवं उनके मातरक units जानना है और क्या क्या आपके measurements के unit होते है यह सारे चीज़ आपको जानना है तो यह आपका subjects में syllabus में दिया होगा तो देखते हैं आपका first point विविन भौतिक मापन Different physical measurement दोस्तों आपके जो D.L.E. की most famous book है ठाकुर Publications उसके complete analysis हम इसमें करने वाले हैं आपको मिल जाएगा तो पहला topic क्या आता भाई विविन भौतिक मापन Different physical measurement यह चीज़े क्या होती है तो दोस्तों यहां से आपका जो सबसे पहला point और बहुत ज़्यादा important point आता है कई बार आपसे पूछता भी है simply एक word जो है हमारा मापन मापन क्या होता है यहनि कि आप मापन से क्या समझते है तो मापन क्या है जैसे आपको बता दूँ मापन में हम करते क्या है जैसे मान लोग आपको मेरी height नापनी हो तो आप मेरी height measurement करेंगे और बताएंगे 5 feet and this much of inches आप किसी चीज़ को weight करेंगे तो इतना kg वास्तों में आप करते क्या है किसी भी परीडाम किसी भी परिमाड किसी भी result को आप numbers में donate करते है मतलब किसी भी भौतिक रासी के परिमाड को संख्या में व्यक्ट करना मापन कहलाता है जी क्या जैसे मैं आप से पूछूँ कि आपको कितना बुखार है तो आप क्या बताओगे कि गरम है इतना कैसे बताओगे संख्या बताओगे कैसा है मुझे 101 डिगरी की बुखार है डॉक्टर कहेगा इस सोगए आप कि आउगे 106 डॉक्टर कहा लिए क्या करते हो किसी भी भौतिक राशी को आप संख्या में बता देते हो तो वही क्या कहलाता है मापन कहलाता है मेजरमेंट कहलाता है अब यह प्रकिरिया होती कैसी है देखिए मूलता तुलना करने की एक प्रकिरिया है मापन इसमें किसी भौतिक राशी की मातरा की तुलना पुर्वा निर सबसार के मातलब मतलब जैसे मानलिजिए पहले से ही एक स्टेंडर्ड एक स्टेंडर्ड हमें बताया गया है इसें our measurement है कि ये distance को हम एक मीटर कहते है वो पहले से तैए है तो है अब उस een मीटर के डिस्टेंसे हम तूलना करें जिस भी को इंद गूंपना जदा है कम है तो कितना ज़ाए जो एक ml का डिस्टेंस है जो एक केजी का सबस्क्राइब करते हैं जो 10 कיל केंज ल knit नद गहने खेंके कि वास्तों में तो बसाने मैं तूलना तूलना करने के परिक्रिया है, इसमें किसी भौतिक रासी की मात्रा की तूलना पुल्वदिधारी मात्रा से की जाती है। दस इक्वल पार्ट करेंगे तो वह एक मीटर होगा समझ में आगे बाद तो मीटर से हम मीटर को कि पुर्व निजाज़ते हैं उसकी तूलना करते हैं तो मापन क्या है वाई मापन किसी भौतिक रासी के परिमार का संख्या में प्रदर्सन है संख्या में व्यक्त करने की आप भी भासम नहीं जानेंगे जनरल ही हम समझेगे जैसा मैंने आपको शुरू में बताया बुखार वाला एक्सेंपल तो आपके स्वास्त संबंदित जैसे मान लिजा आप किसी डॉक्टर को बताएंगे कि बुखार तो कैसे बताएंगे डॉक्टर कैसे चेक करेगा तो स्वास्त के निदान और उपचार की सुरक्षा को परभावित और सुनिश्यत करने के लिए ठीक है इसके अलावा घरों में उर्जा मूल्य गैस की मातरा यह सारी चीजों के लिए मापन की आपको क्वांटिटी यूज करना है कितनी विजली यूज करनी है इन सारी चीजों इस आरेक्षिन में जाना है यहां पर हल्प करता है मापन अंतराष्टी समय मानको की स्थिर्ता सुरिश्चीत करने के लिए पूरी दुनिया में विश्वसरी यह तरीके से समवाद कर से अब मालो आपको कोई चीज किसी को देनी हो लेट सपोस्थ हमें हमारे कंट्री में हो कि उत्सरजन को मापना ठीक है परियावरत कितना बढ़ा कितना घटा इन सारे चीजों को खाद आप बूर्ती की सुरक्षा और सुनिश्चित करने के लिए बजारों में खरीदारी खरीद और विक्रिता के बिस एक निस्पक्ष बना रहे दोस्तों निस्पक्षिता सुन कि कि तरीके से माँपा जा सकता है कौन सा पहला CGS पध्धती, FPS पध्धती और मक्स पूर्ड़ती में प्11गंतों चाओं इसे कह बहुतर है में अदराश्टे अस्थर कैंगेती नीरी नत purely मेंramos प्क्राइज के कित जेतें दो आविसह आप गशचर बेंस्पशनियों CGS, CGS का मतलब cm, g और 2nd, आप किसी चीज को cm में बता सकते हैं, कि हाँ, इसकी distance, इसकी लंबाई cm किसी weight को g g में बता सकते हैं और time को second में बता सकते हैं इसके पहले आपको बता है, समय को पहर, एक पहर, दो पहर, अन्तिम पहर, इस तरहीके से मी में बता जा सकता है अभी second में बताए जाता है दूसरा है दोस्तो FPS, food pound और second एक ये भी प्रणाड़ी है, आप दूरी को food में बता सकते हैं, वजन को pond में बता सकते हैं, और समय को second में बता सकते हैं, देखिए जो food pound और second है इसे बृटिस पद्धती भी कहते हैं, ठीक है, और CGS पद्धती को French प एक स्टेंडर्ड है जो पूरी दुनिया में एक समान होता है उस पे हम मानते हैं वह है दोस्तों अंतराश्टी पद्धती इंटरेस्ट्रिश्टम अफ यूनिट जिसे एसाई यूनिट करते है पूरी दुनिया इसको मानती है वह क्या है यूनिट का है 1960 इस्वी में आंतराश्टी माप तौल के अधिनियम में SI को स्विकार किया गया, जिसका पूरा नाम DIS SYSTEM, INTERNATIONAL DIS UNITS है, इस प्रद्यति में साथ मूल मात रख हैं, और साथ और दो संपूरक मात रख हैं, साथ रासियां और दो संपूरक रासियां हैं, अब यहाँ पे इस पू करते हैं और जिसका मात्रक्त यानिकि जिसकी यूनिट होती है मीटर ठीक है तो पूरी दुनिया दोस्तों लंबाई को मीटर में नापती है मीटर में सम्मोजद करती है ठीक है यह ऐसा यूनिट मान गए मास को दोस्तों द्रब्यमान को हम किसमें मानेंगे किलोग्राम में मान और सवार पुछा उपर मसमेंटि साथ यूनिट कितना है पूर्ट कहले हैं समतलगोड कब करworks अब कुस्टे सिते यहां यह वह संग किद्युनिट का से धाते हैं यह सो यह स्य करप हो इन को की सब्सक्राइब यहाँ से आपका सवाल है वह हमेसा एक बार बनता है कि आपके टूटल कितनी रासिया कितने मातरक हैं और उदक wam रासि कहेंगे और इसको हम मूल मातरक कहेंगे यहाँ से सवाल बनेगा मैं आएधर एक आप सवाल आपको दिखाता हम अब यहां से आप से सवार पुझा, निमलिखीत में से कौन मूल मातरक नहीं है, कौन मूल मातरक नहीं है, सेकेंड है, न्यूटन नहीं है, किलो ग्राम, किलो ग्राम भी है, ठीक है, और कैंडिला भी है, तो कौन नहीं है दोस्तों, न्यूटन नहीं है, समझ में आ गए बात, यहां से सवाल आपको ऐसे बन जाएगा, एक और सवाल देख लीजिए, बहुतिक मापन की विधी है, CGS मैंने बताया हाँ है, MKS यह भी है, A और B दोनों हो जाएंगे, ठीक है, तो इस तरीके से आपसे सवाल बनेगे, कुछ और सवाल देख लें, SI का मूल मातरक होते हैं, कित मातरक देख हैं, MKS पध्धिति का मूल मातरक है, MKS, MKS का मतलब मूल मातरक देखिएगा, मातरक कौन से हैं, बहुत है, मातरक, लंबाई, दरभ्यमान, A, B, दोनों, इनने में से कोई नहीं, क्या सही जवाब होगा, बताइए, क्या सही जवाब होगा, यह जो लंबाई और यहां पर आपसे यूनिट पूछ रहा है और इसमें कोई यूनिट नहीं है ठीक है चलिए हम कहां थे हम थे यहां पर हाँ तो यह हमारा जो है भाई मूल रासी हो गई यह हमारा यूनिट मैन की मात्रक हो गया चीक है चलिए तो fundamental units जादे कि मूल मात्रक साथ थे ठीक है अब एक और आता है दोस्तो तो derived units मतलब यूत्पन मात्रक जो यूत्पन जो drive है वो मूल मात्रक से बना होगा जैसे अगर आपको कोई length नापना हो तो आपने meter में नाप लिया लेकिन अगर आपको area नापना हो तो आप area को meter square में नापेंगे ठीक है इसी तरीके से speed नापना हो तो speed आप मानेंगे meter per second इसमें आपने दो fundamental units मूल मात्रक का इस्तमाल किया तो इसलिए इसको derived यानि की यूत्पन मात्रक कहते हैं समझ में आगे बाद जो simply fundamental unit से अगर किसी एक unit से बना हो तो हम उसको fundamental units मूल मात्रक मांगते हैं जब एक के दो या दो से अधिक यानि कि किसी दो को मिला के या एक कही दो बार मिला के हम बनाएंगी जैसे घनत तो volume का units क्या होता है meter cube ठीक है meter cube meter को तीन बार यूज किया गया है so this is not fundamental this is derived व्यूत्पन मात्रक समझ में आरी बाद चलिए तो यहां पर भी कुछ आपके examples दिए गहें derived units के और इसको व्यूत्पन मात्रक कहते हैं जैसे एरिया चेत्र फल, meter square, आयतन, meter cube, घनत्व, density, kilometer per meter cube, kilogram per meter cube, speed, meter per second, velocity, meter per second, त्वरड, acceleration, meter per second, square इसमें आप देखेंगे इसमें एक से अधिक, दो या दो से अधिक यहां पर fundamental units और मून मात्रक इस्तमाल किये गए इसे हम यूत्पन मात्रक याने की derived units कहते हैं समझ में आगई बाद, चलिए, इस SRI पत्ति में इसमें कोई limit नहीं है fix, इसमें ज्यादा होते हैं, चलिए, next point देखेंगे, विभी इन प्रकार के मापन एम उनके मात्रक, ठीक है, so different type of measurement and their units, अब किसी चीज को आप measure कैसे करेंगे, तो पहले हम बात करेंगे distance को, distance को हम कित आपको normal measurement करना हो तो, लेकिन इसकी limitation है, अगर बहुत छोटा हो तो आप इसको नहीं नाप सकते हैं, तो जो हमारा छोटी दूरियों को मापन हम scale से कर लेते हैं, scale में आप 0.1 cm तक की दूरी को माप सकते हैं, जैसे मान लिए ये 1 cm की दूरी है, तो आप 0.1 cm यहां तक माप स करते हैं, यह क्या है, मसीन है, equipment होती है, जिससे हम इस्तमाल करते हैं, जैसे हमारे पास यह रहा, यह रहा हमारे पास vernier calipers, यह रहा हमारे पास screw gauge, ठीक है, अतिस सुच में दूरियों को मापने के लिए screw gauge, vernier calipers, तथा spherometer का विपयोग किया जाता है, बहुत बड़ी दू तो उसको हम एक लंबन विधी होती है, जिसमें टिग्नेमेटरी के कर फॉर्मूला जिससे, उन्ययन कोड, और उन्ययन कोड, इसको कुछ एंगल के हिसाब से, टेन ठीटा इसको लंबटा आधार, इस तरीके से हम कुछ एंगल लगा के हम इसको मापते हैं, तो इतना डीप ह हम 0.1 cm तब नाप सकते हैं, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा दूरी हो, जैसे दो ग्रहों की बीच की दूरी, चुन्द, सुर्य चंद्रमा की दूरी, इसको हम इस बिधी से नापते हैं, इसको बस हमें नाम याद रखना है, समझ में आ गई बात, I hope की समझ में आ गई होगी कुछ यहाँ पर आपको units दिये गए, इसको याद करना है, जैसे meter, 1 meter में कितने decimeters होते हैं, इस तरीके से आपको देखना है, कितने centimeter होते हैं, ठीक है, कितने millimeter होते हैं, ठीक है, इस तरीके से, मतलब 1 meter में 10 centimeter, 10 decimeter, 100 centimeter, 1000 millimeter, और micrometer, 10 to power 6, micrometer, इस तरीके से आपको याद करना पहलेगा मेजरमेंट का मापन समानती तूर्प तूला तराजू स सब्सक्राइब मेचचों कैसे राजू तुला से राजू को उच्थ खम कारमा कित्ने मचू कार्बंड का। भी है तो यहां भी कुछ आपको यूनिस्स देखने को मिलेगा ग्राम एक ग्राम से जञादा और इसको भी आपको याद करने पड़ेगा अब जैसे एक ग्र टीए एक G bury 괉 hektogram kg तो Ekός 1 kg में 1.000 g ठीक वैसे ही 1 Raspberry भी except 1 oh शूद्ध लैसे जैसे एक गराम है यहाँ पर जब 1000 अधर में 6 elim क्ज़ऄें इस एक और हग्राम मटेगा चाहिए टाउ्त है ।िप्ट कुछ आप श्रह लिख मैं पड़ेगा इतना जैसंव आपके ध्यान में रखना पड़ेगा इसी तरह से समय का दोस्तों सेकेंड में मापते हैं सेकेंड में हम नॉर्मल ऐसी घड़ी से माप लेते हैं इसको हम डिजिटल घड़ी कह लेते हैं ठीक इसको एनलोग घड़ी कह लेते हैं इस तरीके से हम घड़ी से समय का मापन करते हैं यह डोस्तों जिसे हम कहते हैं सीजीम घडी यानिकी प्रमाडव घड़ यह क्या बहुत सुद्ध मापन करती हैं यह लगभग दोस्तों घड़ी एक वर्ष में तीन सकेंड में मापनेगे ना तो लगभग तीन सेकेंड के error होगा तो यह बहुत भी सुध घड़ी माने जाती है इससे हम सीजीम घड़ी या प्रमाडू घड़ी कहते हैं तो समय कमापन किसे कहते हैं घड़ी से कहते हैं ठीक वैसे आपको कुछ आपको यहां पर यूनिट अपर देख लेना पड़ेगा एक सेकेंड मिली सेकेंड में कितने सेकेंड होते हैं इस तरीके से सब्सक्राइब कितने मिली सेकेंड होंगे एक मिली सेकेंड में कितने माइक्रो सेकेंड होंगे एक सेकेंड में कितने नैनो सेकेंड होंगे इतना ल में आपको नहीं जाना नहीं। दो और इस युनिट में है, वो क्या है वरसा मापने का एक यंद्र होता है। वर्सा मापने का एक यंत्र होता है चीक है क्या हुआ समझ नहीं आ रहा है बोर हो रहे हो चलिए ठीक है दो और पॉइंट देख लो उसके बाद कोश्या अंसर देखेंगे फिर इस वीडियो के समाप्त करेंगे आपसे सवाल बहुत बेसिक सा है बेसिक सा सवाल आपसे पूछ कप होता है या फिर इस तरीके का एक यूस वो सिरिंज देखा आपने जिससे भरते हैं तो वह नीचे से पैक उसमें कुछ मीटर यहां पर लिखे रहते हैं आप उसको खुले जगह पर रख दीजिए जब से बारिस सुरू हुई उससे पहले रख देंगे जब सब आप उसम समाग्री भेज रहा है तो इस सदीचिये का हम ऊहाँ से आखली निकालते हैं तो रीन गीज के होता है बारिश को ना पा जाता है दूसरह दो्स्तो TV थर्ममटर करते हैं घर का ठाप मान बुखार अब का हां करें दिखा होता है जो कारे वहाग द्राव की रूप में कारे वरता है मतलब काम करता है ताप मान के पारे के विस्तार के कारण वृद्धी होती है अतब तरल पदार्थ की मातरा को माप कर ताप मान का पता लगा जा सकता है सबसे पहले दोस्तों अविसकार 18 सब्सक्राबदी में ताप मा था मोच्ट है उसका विस्कार 172 में गेवल फेरनहाईट था जिक्रेट परहे पारा थर्ममेटर परय में यहीचा प्रॉलियाज यहीर धैससे में गाले किना अडिक्रियां याशा भास्ताम दोस्तों यहिं आपका complete Unit है इसमें आपको क्या क्या जानना है मापन आपन आपने अपिल च्ञाया अपने देख लिया आपके मुल माज़ुमांध रख्या होते आपने यह समय दिसेंस का मान का den Toby का के मापन कैसे करते हैं भार का यारी के दरब्यमान का मापन कैसे करते हैं सेकेंड का मापन कैसे करते हैं यह आपने देख लिया इसके अलावा जो आपने के मूले मातरक नहीं है सेकेंड हैं कि फंडामेंटल कीलोगराम है केंडिला है न्यूटन हमारा फंडामेंटर नहीं है बहुत अच्छी बात मापन की हैरह बहुत ऑपन का साथ होते हैं यहां पर याद रखिए दो जवाब है तो यहां उपरुप्त में से दोनों को ही है तो हम इसको मानेंगे इस celsius को मानें ठीक है celsius यहां का सभी जाला कि Kelvin भी होता है Kelvin से भी हम ताप मानते हैं ठीक है थर्मोमेटर की बात कि जाएगे तो celsius यहां पर चुकि एक समय का मानते है समय का मानक स्टेंडर्ड युणि leverage कौन से एक है आर्स घंटा भी होता है project तो होता नहीं है सेटन के स्टेंडर्ड दोस्तों वह क्या है bzw second समय का seconds रहें करेक्ट कुरेक्टちょ चलिए नेक्स्ट विद्दुधारा का SI unit क्या है SI unit क्या वाई विद्दुधारा का केल्विन मॉल नहीं है MPR है केंडिला नहीं MPR है MPR पर याद करना पड़ेगा नेक्स्ट बहुत इक मात्रकों का अंतराष्टी प्रहड़ी में आता है क्या क्या Life रहाद नेक्सीा से था विषकले लिए लिक्तुश्स दो जो dynasty के सवाल यह आंगे आप छापके क्या रेंगेज क्या रेंट का मतलब वर्शा ए वर्शा लिरेंगेज टृच वर्षा वर्षा prepared वर्ष की है आपिकी सवाइर से होता है तो एक ए इसका वारिजाच लिगें है भोती तो कितने प्रकार कुते होते हैं कितने होते हैं इस साथ होते हैं कितने आपको सथ हमने यह को बता इकिला ठीक了 यूंत धर्मामींटर एपने और कब ट्रिटर का अविश्कार उमाले कि लेताद चालियों है तरॉंझाड़ मेंटर B बहुतिक मात्रकों की अंतरास्टे प्राडी का उलेख किजिए SI unit का आपको यहाँ पर उलेख करना है SI unit क्या है भई? SI unit पुरे अंतरास्टे अस्तर पे इसको माना जाने है वाश्मिकार किया जाना वाल एक मात्रक है इसमें साथ मूल मात्रक होते हैं इसके बारे मां कोड लेख करना है भौतिक मापन की अवसक्ता बताना है भाई ठीक है भौतिक मापन की विधियां तीन विधियां बता दीजिए CGS MKS और MKS और FPS फूट पॉट पॉंडर से गया है इसके अलावे जो अंतराष्ट यह साई आपको यहां पर भी और मेंशन कर दीजिए SI के संपूरक मात्रक लिए संपूरक मात्रक दो हमने बताया थे दोस्तों रेडियन और स्टे रेडियां ठीक है कितनी मात्रा इंप किसमें दोस्तों मिल्मिटर और मीटर इसमें इंच में मानते हैं कि वर्से आमके अश्मापन के बारे में पंढ़ना था के इनी शॉट चीजों से आसान सा चेप्टर से आपको बताया जाता है और इसी से लेटर आपके सवाल आएंगे और मैं आसा करता हूँ कि जो आपने पढ़ा जो आपने समझा इसी से समझता आपके exams में पूछेंगे तो यह आपका fourth unit था अब हम देखेंगे fifth unit में fifth unit आपका कि गती एंबल motion और force होने वाला है जो कि हम class three में अगले class में देखेंगे इस वीडियो में फिलाल इतना ही इस वीडियो में हमने देखा बहुत तिक मापन और की physical quantity का measurement हमने देखा और अगले वीडियो में हम देखेंगे force और आपके motions के बारे में ठीक है पूरे chapter को आप देख लेंगे तो समझ में आ जागा किस तरीके सवाल आपसे पूझा जाता है एक बार कम से कम आपको बच्चों को कल जाके यही पढ़ाना है तो बस इस वीडियो में फिलाल इतना ही अगर समझ में आई हो तो लाइक कर दीजिएगा कर दो पिलाओाना ही इस वीडियो में आपको